गुद मॉर्निंग बुच्चों, आज हम डब्ली एच वले question words करेंगे, प्रशन पूछने के लिए जिनका हम प्रयोग करते हैं, देखो इन सब words में, starting में डब्ली एच है, इनके meaning अलग अलग है, what means क्या, when means कब, where means कहा, why means क्यों, who means कौन, how many, कितने, which, कौन सा, ये हैं question words, इनके meaning याद करो सोभी बच्चे, what, क्या, when, कब, where, कहा, why, क्यों, who, कौन, how many, कितने, which, कौन सा, अब इन question words को अगर तुम जान गए हो, तो जो questions अगर कोई हम से पूछता है, तो उसके answer देने में आ जाएंगे, जैसे when do you get up, get up माना, उठना, और when means क्या है, अभी करा हमने, कब, तुम कब उठते हो, तो हम बता सकते हैं न, 6 o'clock, 7 o'clock, तो यह बता सकते हैं, which, which means, कौन सा, TV प्रोग्राम, do you like, the most like, माना, पसंद करना, तुम्हें कौन सा TV प्रोग्राम सबसे जादा पसंद है, तो कौन सा पसंद है, जैसे अगर तुम शिंचेन जादा पसंद करते हो, तो answer दोगे, शिंचेन, when do you play, तुम कब खेल हो, शाम को 6 बजे, तो 6 o'clock, in the evening, तो when का meaning पता होगा, तभी हम इसको answer कर पाएंगे, how many members are there in your family, how many मना, कितने, तुम्हारी family में कितने members है, तो इसका answer क्या होगा, पांच, छे, जितने भी हैं, 6 members, 7 members, तो how many का, जब इन question words का meaning आएगा, तभी तुम ये बता सकोगे, when do you go for shopping, तुम शॉपिंग के लिए कब जाते हो, तो festivals पे जाते हैं हम शॉपिंग करने के लिए, जब भी कोई festival होता है, तो वो जवाब दोगे, what is your hobby, तुमारी hobby क्या है, तुमें क्या करना पसंद है, hobby मना, जिसे को TV देखना पसंद है, किसी को खेलना पसंद है, तो जो TV देखना पसंद है, वो गएगा, watching TV, और जिसे केलना पसंद है, तो playing games, what kind of food do you like and why, तुमें कैसा बोजन पसंद है, और क्यों, अब किसी को तो चाट पसंद होगी, क्योंकि वो बहुत spicy होती है, उसमें मसाले होते है, चटपटा होता है, तो इनके meaning question words के समझो, when do you sleep, तुम कब सोते हूँ, तो इसका answer तुम दे सकते हूँ, तो ये question word है, इनके answer जो तुमें कराए गए है, ये word meaning तुम पके एलान करो, और फिर इनके answer तुम अच्छ से दे पाओगे, अब जैसे इसी तरह से, ये page number 44 है, तुमारी book में, English की book में, page number 44, इसको बढ़ सकते हो, जैसे, blank is your name, तुम्हारा नाम, क्या बोलोगे न, तो क्या के लिए क्या होएगा, what, तो यहां पर क्या आएगा, what आएगा, what is your name, blank is your school, तुम्हारा स्कूल, अब देखो यह बता रखा, it is on, तुलाराम रोड, तुलाराम रोड पर है, तो मतलब जगे बता रखिये, तो क्या पूछेंगे, तुम्हारा स्कूल, कहा है, answer को देख के समें, कहा का, वेहर, वेहर is your school, blank is your class teacher, class teacher का नाम बता रखता है, मिस चान्दनी, तो क्या पूछेंगे, तुम्हारी class teacher कौन है, who, कौन के लिए, who, blank, are you sad, I have lost my pen, मेरा पैन को गया, तो क्या पूछेंगे, कि तुम उदास क्यों हो, क्यों के लिए, why, blank, do you get up in the morning, किस ताइम उड़ते हो, तुम सुबह, when, blank is your favorite subject, तुम्हारा favorite subject कौन सा है, कौन सा के लिए, which, इसी तरह से ये वाले बढ़ने, select करके word meaning learn करना, और फिर इनको fill करना पे जम,